परिजय चात्रों, आज हम हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन के बारे में सीखेंगे श्रीमान, हेलो एलकेन क्या है? हेलो एलकेन एक रासाइनिक योगिक है, जिसमें एलकेन के एक या अधिक हाइडोजन परमाणूं हेलोजन परमाणूं से प्रतिस्थापित होते हैं और हेलोजन क्या है शिरीमान? हेलोजन अभी क्रियाशील अथातू है जिसके साथ कर्शक इलेक्ट्रॉन है इसलिए क्या कोई भी मुझे बता सकता है कि हेलोएरीन क्या है? हाँ श्रीमान हेलो एरीन अणू है जिसमें हेलो जन अणू कार्बन अणूओं के साथ आबंदित रहते हैं जो एक एरिल वलै का हिस्सा है बहुत अच्छे रोहित इस पार्ट में हम हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन के बारे में और अधिक सीखेंगे उतेशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन को वर्की क्रेट करना एलकिल हैलाइट और एरिल हैलाइट की नाम पधधिपर चर्चा करना ती एक साबंध की प्रकृती की जानकारी हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन बनाने की विभिन विधियों के बारे में वर्णन करना एलकिल हैलाइट और एरिल हैलाइट के भौतिक गुण धर्मों का वर्णन करना वर्गी करन हेलो एलकेन अथवा एलकिल हेलाइट वे यौकिक हैं जिसका सामाने सूद्र आर एक्स है जहां आर एक एलकिल अथवा प्रतिस्था पिस समू है और एक्स हेलो एरीन अथवा एरिल हेलाइट वे यौकिक हैं जिनमें हेलोजन सीधे अरोमेटिक वले से जुड़ा रहता है उनका सामानि सूत्र ARX है जहां AR फैनाइल अथवा प्रतिस्थापित फैनाइल है हैलो एलकेन तथा हैलो एरीन को हैलोजन पर्माणों की संख्या की अनुसार वर्गी कृत किया जा सकता है इनको मोनो, डाई, अथवा पॉली हैलोजन योगिकों में वर्गी कृत किया जा सकता है पॉली हैलोजन योगिकों में ट्राई, टेट्रादी चामिल है वर्गी करण कार्बन पर्माणों के संकरण के आधार पर मोनो हेलो योगिकों का वर्गी करण जैसा की नीचे दिया गया है किया जा सकता है हेलोजन योगिक जिसमें हेलोजन SP3 संकरित कार्बन अबंदित रहता है एलकिल हैलाइट अथवा हेलो एलकेन आर एक्स इनका समान सूत्र CNH2N जमा एक एक्स है इन्हें हेलोजन पर्माणू के प्रात्मिक, दुईतियक अथवा तृतियक कारवन अणू से आबंधन के आधार पर पुना प्रात्मिक, दुईतियक अथवा तृतियक में वर्गिक रित किया गया है। एलिलिक हेलाइट ये वे योगिक होते हैं जिनमें हेलोजन पर्माणू कारवन कारवन दुईक आबंध सी बराबर सी के समीप वर्थी स्पी तीन संकरित कारवन पर्माणू से आबंधित रहता है। बेंजलिक हेलाइट इन योगिकों में हेलोजन पर्माणू एरोमेटिक वले से जुड़े स्पी तीन संकरित कारवन पर्माणू से आबंधित रहता है। यानि कि एक बेंजलिक कारवन के साथ। वर्गी करण हेलोजन योगिक जिसमें हेलोजन SP2 संकरित कारबन वाइनिलिक कारबन के साथ आबंदित होता है. वाइनिलिक हैलाइट इन हेलाइडों में हेलोजन परमाणू कार्बन कार्बन दुई काबंद C बराबर्सी के SP2 संकरित कार्बन परमाणू से जुड़ा रहता है यानि एक वाइनिलिक कार्बन के साथ एरिल हेलाइड इन हेलाइडों में हेलोजन परमाणूं एरोमेटिक वले के कार्बन परमाणूं से सीधे आबंधित रहता है। उधारण हेलोबेंजीन नाम पद्धती एलकिल हेलाइडों के समाने नाम की व्युदपत्ति के लिए एलकिल समों का नाम लिखने के पश्चाद हेलाइड का नाम लिखा जाता है। हेलो एरीन को IUPAC में एरिल हेलाइट कहा जाता है, सामानने अथवा ट्राइवियल पद्धती में भी यही कहा जाता है. डाइ हेलो जन योगिकों के लिए सामानने अथवा ट्राइवियल पद्धती में O-M-P- का प्रियोग उपसर्ग के रूप में किया जाता है, लेकिन IUPAC पद्धती में 1,2,1,3,1,4 संख्याओं का प्रियोग किया जाता है. नाम पद्धती डाइ हेलो योगिक जिन में एकी ही प्रकार के हेलोजन परमाणू होते हैं, इनको जेमिनल हैलाइट तथा विसनल हैलाइट में वरकी क्रित किया जाता है. जब दो समान हेलुजन परमाणू समान कार्बन से जोड़े जाते हैं तब उनको जैमिनल डाई हाईलाइट कहते हैं समाने नामकरण पद्धती में ऐलकलीडीन हैलाइट के रूप में नामित किया जाता है और IU-PAC नाम पद्धती में उनको डाई हेलो एलकेन के रूप में नामित किया जाता है जब दो हेलोजन परमाणू नस्दी की कारवन परमाणू से जुड़े होते हैं तो उनको विसिनल डाई हेलाइट नामित किया जाता है उनको सामाने नामकरण पद्धती में एलकेलीन डाई हेलाइट के रूप में नामित किया जाता है और उनको IU-PAC पद्धती में डाई हेलो एलकेन नामित किया जाता है CX आबंद की प्रकृती हेलोजन पर्मानू कार्बन पर्मानू की तुल्ना में अधिक विद्धुत रणात्मक होता है अता एलकेल हेलाइट का कार्बन हेलोजन आबंद द्रुवित हो जाता है इससे कारपन पर्मानू पर आंशिक धनावेश तथा हेलोजन पर्मानू पर आंशिक रनावेश आ जाता है। क्योंकि हेलोजन पर्माणू का आकार बढ़ता जाता है, आता समुह में नीचे की ओर फ्लोरीन से आयूडीन तक हेलोजन आबंध की लंबाई C.F. से C.I. तक बढ़ती जाती है. बनानी की विधियां एलकोहल से जैसा की रासाइनी कभी क्रियाओं में दिखाया गया है, एलकिल हैलाइट एलकोहल से बनाए जा सकते हैं एलकिल हैलाइट को उतपादित करने की विभिन विधियां हैं थायोनिल क्लोराइट के उपियोग की बहुत आसान विधि है जोकि दूसरे उतपाद SO2 और हाइड्रो क्लोरिक एसिड कैसे हैं और आस्वन के क्रम में चुद्ध एलकिल क्लोराइट को छोड़ते हुए ये आसानी से निकल जाती हैं बनानी की विधियां हाइड्रो कार्बन से मुक्त मूलक हेलोजनन द्वारा पराबैगनी प्रकाष अथ्वा अताप की उपस्तिती में हेलोजनन के एक एलकिन के साथ अभिक्रिया एलकिल हैलाइट अथ्वा हेलो एलकिन को बनाने का काम करती है एलेक्ट्रोन ड्रागी प्रतिस्थापन द्वारा एरिल हैलाइट को लूइस अम्ल उत्प्रेरक की उपस्तिती में जैसे की आईरन अथवा आईरन तीन, एरीन के हैलोजन, एलेक्ट्रोन रागी प्रतिस्थापन द्वारा बनाया जा सकता है बनानी की विधियां सैंड मायर अभिक्रिया जब जलिये खनिज अमल में घुली, एरोमोर्टिक, एमीन को सोडियम नाइट्रेट के साथ अभिक्रित किया जाता है, तब डाईजूनियम लवन बनते हैं सैंड मायर अभिक्रिया द्वारा बने घुल को क्यूपरस क्लोराइट अथवा क्यूपरस ब्रोमाइट से मिश्रित किया जाता है, तब वो डाईजूनियम समुह को C-L अथवा B-R द्वारा प्रतिस्थापित करता है यदि हम डाईजूनियम समुह को क्यूपरस हैलाइट की बजाए, आयोटीन द्वारा प्रतिस्थापित करें, तब हमें पोटेशियम आयोटाइट का उप्योग करते हैं बनानी की विधिया एल किनों से हाइडोजन हैलाइट के संयोजन द्वारा हाइडोजन हैलाइट से अभिक्रिया करने पर एलकीन संगत एलकिल हैलाइट में परिवर्तित हो जाते हैं हाइलोजन संयोजन TCL4 में घुली ब्रोमीन के एलकीन में टालने से परिरामसरूप, सन्निथी यानि विस, डाइब्रोमाइट प्राप्त होता है बनाने की विधिया हालोजन विनिमाए एलकील क्लोराइट ब्रोमाइट को चुशकु ऐसी टोन की उपस्तिती में अभिक्रिया कराने से एलकील आयोडाइडों को बनाया जा सकता है इस अभिक्रिया को पिंक क्लेस्टाइन अभिक्रिया भी कहा जाता है एल्किल फ्लोराइट को स्वार्ट्स अभिक्रियात्वारा बनाया जा सकता है, जिसमें एल्किल क्लोराइट ब्रोमाइट को धातू फ्लोराइट की उपस्तिती में गर्म किया जाता है भौतिक गुण धर्म शुद्ध अवस्था में एल्किल हैलाइट रंगिहीन होते हैं, परंतू प्रोमाइट तथा विशेशकर आयोडाइट प्रकाश के संपर्क में आने पर रंगीन हो जाते हैं गलनांक एवं कौतनांक ध्रूविये प्रकृती और संगत कार्बनी खैलोजन योगिकों के हाइड्रो कार्बन की तुल्ला में उच्च आणवीक द्रवेमान के कारण कार्बनी खैलोजन योगिकों में अंत्रा आणवीक आकर्शन बल दूई ध्रूव दूई ध्रूव तथा वांटर वाज प्रभ प्रप्राइबनों के कौथनांकों की अपेक्षा अधिक होते हैं। एल्किल समू के लिए जैसे R, एल्किल हैलाइडों के कौथनांक के घटने का क्रम इस प्रकार है। RI का उच्चतम कौथनांक होता है, RBR, RCL और RF का कौथनांक क्रम घटता जाता है। गलनांक एवं कोथनांग समाव यवी एलकिल हेलाइडों के लिए गलनांक शाखन के साथ खटता है ये इसलिए है क्योंकि प्रिष्टिक शित्र को शाखन श्रंकला घटाती है और परिडामता अंत्रा अनुक आकर्शन बलों को भी घटाती है समाव यवी डाई हेलो बेंजीन के कोथनांग लगभग समान होते हैं समावयवी डाई हेलो बैंजीन का गलनांग पूरी तरह भिन है पैरा समावयवी का गलनांग मोटे तोर पर आर्थरो तथा मेटा समावयवी के तुल्ला में सतर से सो डिगरी उची तर रहता है पैरा समावयवी का उची गलनांग समित तनजना के कारण है जो इसको crystal lattice यानि जालक के लिए अच्छी तरह fit बनाता है घनत्व एलकिल chloride समानता पानी से हलके होते हैं जबकि bromide और iodide भारी होते हैं उनके घनत्व RI पड़ा है RBR पड़ा है RCL से जो क्रम में है फिर भी poly chloride पानी से भारी होता है घुलन शीलता हेलोजन एलकेन पानी में अल्पविले है हेलोजन एलकेन को पानी में घुलने के लिए हेलो एलकेन अड़ों और पानी अड़ों के बीच आबंद को तोड़ने के लिए उर्जा की आविशकता होती है जब हेलो एलकेन अड़ों और पानी अड़ों के बीच आबंध बनते हैं, तब बहुत कम उर्जा मुग्द होती है, जिसके कारण से हेलो एलकेन पानी में अल्प विलाई होते हैं हेलो एलकेन कारणिक विलाईकों में घुलनशील होते हैं, जैसे की एथर एलकोहॉल और बेंजीन, क्यूंकि इन में मुग्द हुई तथा आवश्यक उर्जा बराबर होती है क्या आप जानते हैं, हेलो एलकेन का प्रयोग लौधीमा करने, अगनी शामकी अंद्रों, रेफरेजरेटर्स, प्रणोदकों, विलाईकों और दवाईयों में किया जाता है बहुत से हेलो कारबन घातक प्रदूशन कारक और विशाक्त होते हैं उधारण, क्लोरो फल्योरो कारबन, सारे अंटाक्टिका में, ओजोन परत के अवक्षय में अग्रणी है सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं हेलो एलकेन वे योगिक हैं, जिनका प्रतीक आर एक्स है, जहां आर एक एलकिल अथवा प्रतिस्थापित एलकिल समू है, और एक्स हेलोजन एफसील बी आर आई है हेलो एलकेन वे योगिक हैं, जिनमें हेलोजन सीधे एक एरोमेटिक वलाई के साथ लगा रहता है सामाने नाम प्द्धती में एलकिल हैलाइट को हेलोजन से लगे एलकिल समू के नाम और हैलाइट का नाम जोड़ कर नाम आंकित करते हैं आई यू पीएसी नाम प्द्धती की प्द्धती में एलकिल हैलाइट को हेलोजन प्रतिस्थापित हैड्रो कार्बन के रूप में नामित किया जाता है एलकिल हैलाइट को एलकोहॉल, हैड्रो कार्बन और हैलोजन विनमेद्वारा बनाया जा सकता है क्लूराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइडों का कौतनांग लगभग समान अनविक द्रवेमान के हाइड्रोकारबन से उच्च होता है समाव यवी डाई हेलोपेंजीन के कौतनांग लगभग समान होते हैं समाव यवी डाई हेलो बेंजीन के गलनांग सर्व प्रकार से भिन होते हैं हेलो जन एलकेन पानी में अल्प विले होते हैं